अभी जो ये पैक बना के मैंने अपने चेहरे पे लगाया हुआ है ये मैंने बनाया हुआ है पालक से अगर आप पालक का फेस बैक सर्दियों में हफते में तीन दिन लगाते हो तो इससे आपको क्या-क्या फायदे होने वाले हैं अगर आपको बहुत ज़दा dark circle की problem है तो आपके जो dark circle हैं धीरे-धीरे light होने लगेंगे और कुछ time के बाद बिल्कुल खत्प हो जाएंगे अगर आपकी आँखों के आसपास ये जो area हमारा होता है यहाँ पर आपको बहुत ज़दा wrinkles की problem है तो ये भी धीरे-धीरे काफी हद तक आप इने control कर सकते हो अगर आपकी skin बहुत ज़दा dry रहती है आप कुछ भी अपने चेहरे पे लगाते हो और कुछ समय के बाद आप देखते हो जो आपकी skin है काफी ज़दा dry हो जाती है तो आपको अपनी dry skin से भी छुटकारा मिलेगा ये पैक आपकी skin को natural तरीके से glowing बनाएगा और natural चमक आपकी skin पर लेके आएगा अगर आपके चेहरे पे pimples के जैसे की होता है हमारे जो pimples होते हो तो ठीक हो जाते लेकिन उनके जो निशान होते है वह हमारे चेहरे पे पड़े रहते है जैसे कि आप यहां पर मेरा देख यह मेरा pimples का निशान नहीं है यहां पर मुझे काटाता है एक मच्छर ने तो मेरे साथ में ऐसा होता है मेरे skin ऐसी है कि मच्छर भी अगर काट जाता है तो ऐसी ठीक नहीं होता फिर उस पर पक जाता है जैसे कि pimple हो जाता है तो ऐसा हो जाता है और उसके बाद तो धीरे-धीरे light होने लगता है लेकिन अगर हम अपनी skin की care नहीं करेंगे तो जैसे कि यह आप मेरा दाग देख रहे हो ना यह दाग ऐसे ही रहेगा अगर मैं अपनी skin की care नहीं करूँगी तो और जड़ा यह dark हो जाएगा लेकिन फिलाल क्या है मैं अपनी skin की care कर रहे हूं तो जो यह dark था ना मच्छता इसे मैंने काफी हद तक light कर लिया है और आप कुछी time के बाद देखना यह बिल्कुल भी हैंसे साफ हो जाएगा यानि कि जो इसका निशान देना यह बिल्कुल खत हो जाएगा तो आपको यह पालक का pack हफते में तीन दिन जरूर लगाना चाहिए तो आज मैं आप सभी के साथ पालक का face pack शेयर कर रहे हूं उबालने के बाद आप मैं इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है और आप मैं क्या करूंगी जो यह पालक है इसी निकाल के मैं डालूंगी एक मिक्सिजार के अंदर और इसी मैं अच्छे से grind कर लूंगी तो यह तो है मेरा पहला तरीका अगर आप इसे उबाल कर यूज में नहीं लेना चाहते तो आप क्या करें कच्छा पालक लेकर उसे साफ जरूर करें और साफ करने के बाद अच्छे से उसे कच्चा ही पालक को आप अच्छे से पीस लीजिए जैसे कि मैं यहाँ पर उबले हुए पालक को पीस लिए हूँ तो जो भी पालक था सारा मैंने डाल दिया है मिक्सिजार के अंदर और अब मैं क्या करूँगी इसका एक स्मूद पेस्ट तयार करूँगी तो यहाँ पर जो पालक है इसे मैंने अच्छे से पीस लिया है और पीसने के बाद आप अपनी जरुत की अनुसार इसमें से एक चमच भरके ले लीजिए पालक पालक का पेश्ट मतलब जो हमने यह तयार किया है पालक का जो पेश्ट है अब आप इसे इसी तरीके से अपने चेरे पे नहीं लगा सकते हो इसे और ज़्यदा एफेक्टिव बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है एक चमच भरके ऐलोवीरा जेल इन मैंसे कोई भी आप एक ले सकते हो और यह मैंने इसमें डाला है कम से कम 5-6 बूने कोकोनट ओईल की अगर यह आपके स्किन को सूट नहीं करता है तो आप इसके जगे आलमंड ओईल विटामिन E ओईल या फिर ओलिव ओईल इन मैंसे कोई सभी ओईल की 4-5 या फिर 5-6 बूने आप ले सकते हो सबसे लाश्ट में मैंनेस में डाली थी आदा चमच ग्लीसरीन ग्लीसरीन डालना इसलिए जरूरी है क्योंकि जो ग्लीसरीन होती है दूसरा यह है यह आपके सर्दियों में इसकिन को ड्राय नहीं होने देती साथ में जो आपकी स्किन है उसे सॉफ्ट और स्मूद बनाने में यह आपकी काफी ज़्यादा हेल्प करेगी ग्लीसरीन आप इसमें जरूर डालें और अगर आपकी स्किन को सूट नहीं करते है तो आप इसे स्किप कर दीजे ग्लीसरीन को और उसकी जगे आप इसमें डाल सकते हो दूद की मलाई तो देखी अब मैं आपको बताती हूँ इस पैक को लगाने का तरीका सबसे पहले तो आपको अपने मेकप को और साफ कर लें उसके बाद अगर मेकप नहीं है लेकिन धूल मिटी आपके चेहरे पर है तो इसे आप अच्छे से क्लीन कर लें क्योंकि अगर आप धूल मिटी या फिर मेकप बाले चेहरे पर कोई भी पैक लगाते हो तो उसका रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा लेकिन यह हो सकता है कि आपके जो इसके नहीं उस पर एलर्जी हो सकते हैं आपको रेडनेस हो सकते हैं तो पहले चेहरे को क्लीन करना बहुत ज़्यदा जरूरी है आप जो कि आपकी होता है ने कही बार जो हमारी गर्दन होती है काफी ज़्यदा डार्क होती है और मतलब बहुत ज़्यदा गंदगी जैसी जमी होती है बहुत ज़्यदा मेल साफ होगा की नहीं होगा तो आप इस पैक को मतलब हफते में तीन दिल लगाओगे तो आप देखोगे ज कि हाथों से क्या नहीं अच्छे से सैट हो जाता है तो आँखों के नीचे आपको एक मोटी सी लेयर बना कर छोड़नी है मतलब अगर आपको डार्क सरकल की प्रॉब्लम है साथ में आँखों के असपा जो जुरिया है उनकी प्रॉब्लम है तो आप मैं जैसे की उंगले में ल लेकिन जो निशान है वो जाने का नाम नहीं लेरे तो अगर आप इस पैक को लगाते हो तो आपको बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलने वाला है तो आप क्या करें जहां पर आपको निशान है उस जगह पे आप एक मूटी सी लेयर बना ले अपने हाथों से अच्छे प्रब्लम होती है मेरे स्किन पर अगर मुझे मच्छर भी काड़ जाता है तो उसका निशान भी मेरे चेरे पर पढ़ जाता है लेकिन मैं क्या करती हूं केर करके उसे ठीक कर लेती हूं तो अभी मैंने पैक को लगा कर और इसे छोड़ दिया था पूरे 10 मिनट के लिए ड्राइ नहीं होना चाहिए थोड़ा सा गीला ही रहना चाहिए जिससे आप मसाज सही से कर पाओ अगर यह पैक आपको ड्राइ हो गया है 10 मिनट में तो आप या तो थोड़ा सा पानी ले लीजिए या पर अपने हातों में गुलाब जल ले लीजिए और अपने हातों को गी नहीं करण है एकडम कम गर्म पाने और उसे आपको करना है एपने चाहरे को साफ करके हम तो कि हम आपने हाथ को लिए ना है मिहां प्रश्व the तोड़ा सा गर्म ऐसे आप इसे गर्म करिए यहां रगड़िये जब अच्छे से गर्म हो जाए आपको लगे कि आपके हाथों में गर्म हाट आगए उसके बाद आपको इसे अपने चेहरे पर इस तरीकी से लगा लेना है तो मसाज के लिए आपको पूरा टाइम देना है दो कि मैंने दो मिनट की मसाज की दो मिनट की मसाज के बाद आप देख सकते हो इसकिन पर बिल्कुल ऐसी चमक आएगी जैसे कि आपने कोई फेशियल कराया है अगर आप यह पालक का फेश्टेक हापते में तीन दिन लगाते हो तो आपको इससे अपनी डार्क सर्कल से छुटक से ग्लो बना रहेगा और आपकी जो इसकिने बिल्कुल भी ड्राय नहीं होगी आई हो पाँच की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो जाने से पहले वीडियो को लाइक करके जाना अब मैं आपसे मिलती हूं कल नई वीडियो के साथ नई व्लोग के साथ बाई बाई